नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इलेक्ट्रिकल की और कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, hydro generator are generally employed to run at dash RPM. देखो जो हाइड्रो जनरेटर होता है वो इनमें से कौन सी स्पीड में घूमता है या फिर कौन सी आरपीएम में घूमता है? 500 आरपीएम में या फिर 1500 या फिर 1000 आरपीएम में या फिर 3000 आरपीएम में। तो इसका आंसर होगा जो हाइड्रो जनरेटर होता है वो 500 आरपीएम में घूमता है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका करेक्ट आंसर। और जो हाइड्रो जनरेटर होता है जिसको हम हाइड्रो पावर प्लांट में यूज करते हैं, ये जो फिगर है ये होता है हाइड्रो पावर प्लांट, इसमें हम सालिएंट पोल टाइप रोटर का यूज करते हैं जिसका स्पीड मैक्सिमम 500 आरपीएम तक ही रहता है। लेकिन जो दूसरा टाइप का रोटर होता है जिसको हम कहते हैं non salient pole type rotor, ये वाला फिगर देखो, ये होता है non salient pole type rotor. इसको हम हाई स्पीड के लिए यूज करते हैं, जैसे कि थर्मल पावर प्लांट जो होता है जहाँ पर कोयले से कोयले से बिजली बनता है, उस थर्मल पावर प्लांट में हम non salient pole type rotor का यूज करते हैं और उसका स्पीड अब जो हमारा 3000 आरपीएम तक रहता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, हाइड्रो जनरेटर है इसलिए 500 आरपीएम रहेगा, अगर थर्मल पावर प्लांट होता तो अप टू 3000 आरपीएम रहता। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the following motor is popularly used in driving a refrigerator. इनमें से कौन सा मोटर को हम रेफ्रिजरेटर में यूज करते हैं? डीसी शंट मोटर को, या फिर यूनिवर्सल मोटर को, या फिर प्लेन केज इंडक्शन मोटर को, या फिर स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर को। तो इसका आंसर होगा जो रेफ्रिजरेटर होता है उसमें हम यूनिवर्सल मोटर का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो ये जो फिगर है ये हमारा एक रेफ्रिजरेटर का फिगर है, लेकिन इसका बॉडी निकाल दिया गया है। लेकिन देखो नीचे जो ये मोटर, ये होता है मोटर और इस ये होता है हमारा यूनिवर्सल मोटर। ये जो यूनिवर्सल मोटर होता है ये एसी में भी काम करता है और डीसी सप्लाई में भी काम करता है। उसके बाद देखो ये जो डीसी शंट मोटर है ये कांस्टेंट स्पीड के लिए जाना जाता है। जो डीसी शंट मोटर होता है इसको हम कहाँ पर यूज करते हैं, इसको हम लेद मशीन जैसे जहाँ पर कांस्टेंट स्पीड, स्पीड की जरूरत होता है, जैसे कि लेद मशीन, वहाँ पर हम डीसी शंट मोटर का यूज करते हैं। उसके बाद देखो ये जो स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर है इसको भी हम कांस्टेंट स्पीड के लिए ही यूज करते हैं, लेकिन ये ज़्यादातर इंडस्ट्रियल पर्पज में ज़्यादातर यूज किया जाता है इस स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर को। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option number B universal motor. ये जो फिगर है ये होता है हमारा यूनिवर्सल मोटर का फिगर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है in a hydro electric plant a conduct system for taking water from the intake work to the turbine is known as. देखो ये जो हमारा hydro power plant, hydro electric power plant होता है, ये जो फिगर है ये हमारा एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट का फिगर है। इसमें देखो क्वेश्चन में कौन सा ऐसा पाइप है, कौन सा ऐसा एक सिस्टम, कंडक्ट सिस्टम है जो यहाँ से मीन्स इंटेक से वाटर को इस टरबाइन तक लेता है। तो ये जो पाइप है, इसी पाइप के थ्रू क्या होता है, पानी इस रिजर्वर का जो इंटेक इंटेक होता है उधर से इस पाइप के थ्रू पानी आता है टरबाइन तक। तो ये जो पाइप होता है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम डैम कहेंगे या फिर रिजर्वर कहेंगे या फिर पेनस्टॉक कहेंगे या फिर सर्ज टैंक कहेंगे। तो इसका आंसर होगा ये जो पाइप होता है इसको हम पेनस्टॉक कहते हैं। देखो ये जो पेनस्टॉक है, ये जो पाइप है इसको हम क्या कहते हैं, पेनस्टॉक कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद देखो जो ऑप्शन ए में डैम है, डैम क्या है हम सब जानते हैं, डैम एक ये डैम होता है जहाँ पर जो पानी आता है वो स्टोर होकर रहता है। उसके बाद रिजर्वर, देखो अगर डैम रहेगा तो वो पानी को रुकेगा, जो पानी स्टोर होकर रहता है उसको हम क्या कहते हैं, रिजर्वर कहते हैं। ये होता है रिजर्वर, ठीक से देखो यह है रिजर्वर और यह है डैम। उसके बाद ऑप्शन डी देखो सर्ज टैंक। देखो ये जो पेनस्टॉक के थ्रू पानी आ रहा है हमारा टरबाइन के पास, अगर बाई मिस्टेकली क्या होगा, ये जो हमारा पेनस्टॉक ये अगर जाम होगा, इसमें पानी ठीक से सप्लाई नहीं होगा तो क्या होगा, इधर प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर ज़्यादा प्रेशर होगा तो ये ये जो पाइप है पेनस्टॉक है ये डैमेज हो सकता है। और इसी प्रेशर को रिलीज करने के लिए हम इस सर्ज टैंक का यूज करते हैं। ये जो फिगर देखो ये होता है सर्ज टैंक। इस प्रेशर को ये जो हमारा पेनस्टॉक है इसका डैमेज से रोकने के लिए, इसका प्रेशर को रिलीज करने के लिए हम सर्ज टैंक का यूज करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी पेनस्टॉक, जो वाटर को इस रिजर्वर से लेकर हमारा टरबाइन तक लाता है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the transformer use for AC welding set is. देखो जो एसी वेल्डिंग होता है, ऑल्टरनेटिंग करंट वेल्डिंग सिस्टम जो होता है, उसमें हम कौन सा ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं, बूस्टर टाइप ट्रांसफार्मर का, या फिर स्टेप अप ट्रांसफार्मर का, या फिर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का, या फिर इनमें से किसी को भी नहीं। तो इसका आंसर होगा जब हमें एसी ऑल्टरनेटिंग करंट वेल्डिंग में वेल्डिंग करना होता है तो हमें इनमें से कौन सा ट्रांसफार्मर यूज करेंगे ना, जो हमारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है उसको यूज करते हैं वेल्डिंग के लिए। ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, ये होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का वेल्डिंग किया जाता है। जो स्टेप डाउन होता है उसमें क्या होता है, ये वाला फिगर देखो, ये होता है हमारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। प्राइमरी में जितना वोल्टेज देंगे सेकेंडरी में उससे कम वोल्टेज मिलेगा। लेकिन देखो अगर वोल्टेज कम होगा, प्राइमरी में जितना वोल्टेज देते हैं सेकेंडरी में कम वोल्टेज मिलता है, लेकिन प्राइमरी में जितना करंट होता है उससे ज़्यादा करंट सेकेंडरी में मिलता है। और हमें वेल्डिंग के लिए ज़्यादा करंट की ही ज़रूरत होता है, वोल्टेज की ज़रूरत नहीं होता है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, जो हमारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है इसीलिए ही हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं, क्योंकि वेल्डिंग के लिए हमें ज़्यादा करंट की ज़रूरत होता है। ये तो अब ऑप्शन नंबर सी सी होगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद ये जो बूस्टर ट्रांसफार्मर होता है इसको कहाँ को कहाँ पर यूज करते हैं, जो हमारा लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन होता है, जैसे कि मान लो हमें बहुत 100 किलोमीटर तक इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई करना होता है। मान लो इधर से इधर जनरेटिंग स्टेशन है, इधर से 100 किलोमीटर तक इस इलेक्ट्रिक पावर को हमें ट्रांसमिशन करना होता है। तो बीच में अगर 100 किलोमीटर डिस्टेंस रहेगा तो इसमें बहुत सारा लॉसेस होगा। तो जितना पावर हमें भेजना था वो रिसीविंग एंड में उतना वोल्टेज हमें नहीं मिलेगा। इस प्लेस में हम बूस्टर ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं। जो, जो लॉस हुआ था, जो पावर लॉस हुआ था उसको इस बूस्टर ट्रांसफार्मर रीगेन करता है, जिसे जितना था उतना ही रहता है। तो ये था ऑप्शन ए। उसके बाद स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या होता है, देखो जहाँ पर ये जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है इसमें इनपुट में अगर हम हाई वोल्टेज देते हैं तो आउटपुट में लो वोल्टेज मिलता है, लेकिन ये जो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है उसमें इसका अपोजिट होता है। अगर हम स्टेप प्राइमरी में क्या करेंगे, लो वोल्टेज देंगे तो आउटपुट में हमें ज़्यादा वोल्टेज मिलता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जो एसी वेल्डिंग सिस्टम होता है उसमें हम step down transformer, option number C step down transformer का यूज करते हैं, क्योंकि उस हमें वेल्डिंग के लिए ज़्यादा करंट की जरूरत होता है। तो option number C is the correct answer. Then देखो next question, next question, low voltage winding are placed next to the core as in this case reduced. देखो जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है उसमें देखो ये मान लो ये हमारा ट्रांसफार्मर है, उसका ये कोर है, ये जो आयरन का कोर है, ये आयरन का कोर है, लेकिन ठीक से देखो ये जो कोर है, कोर के पास में ये ग्रीन वाला एक वाइंडिंग है, ग्रीन के बाद रेड वाला और एक वाइंडिंग है। जो ग्रीन वाला वाइंडिंग है वो होता है लो वोल्टेज वाइंडिंग और जो रेड वाला होता है वो हाई वोल्टेज वाइंडिंग। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में है जो कोर होता है उसके पास में ही हम लो वोल्टेज का वाइंडिंग को क्यों यूज करते हैं और लो वाइंडिंग के बाद हाई वोल्टेज का, हाई वोल्टेज वाइंडिंग का क्यों यूज करते हैं, हम कोर वाइंडिंग के बाद हाई वोल्टेज का, हाई वोल्टेज वाइंडिंग का यूज क्यों नहीं करते हैं। तो इसका आंसर होगा देखो जो लो वोल्टेज वाइंडिंग होता है उसके लिए जो हमारा इंसुलेशन सिस्टम होता है, इंसुलेशन रिक्वायरमेंट होता है, वो भी कम जरूरत होता है। अगर हाई वोल्टेज होगा इस कोर के पास तो हमें जो इंसुलेशन होता है वो भी ज़रा ज़्यादा जरूरत होगा। तो इसलिए लो अगर हम कोर के पास, जो ये कोर है आयरन कोर है, इसके पास अगर हम low voltage primary winding, low voltage winding रखेंगे तो हमें जो इंसुलेशन होता है वो भी कम रखना होगा। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। और ये जो ट्रांसफार्मर का कोर होता है इसमें हिस्टेरिसिस लॉस भी होता है, एडी करंट लॉस भी होता है और कोर लॉस भी होता है। और इस हिस्टेरिसिस लॉस को कम करने के लिए हम इस कोर में क्या करते हैं, सिलिकॉन स्टील का यूज करते हैं। और एडी करंट लॉस को कम करने के लिए क्या करते हैं, हम लामिनेशन करते हैं। और जो कॉपर लॉस होता है वो कोर में नहीं होता, ये वाइंडिंग में होता है। ये जो अगर ये कॉपर का वाइंडिंग होगा, कॉपर वायर का वाइंडिंग होगा तो इसमें कॉपर लॉसेस होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जो वाइंडिंग होता है low winding, low voltage winding, उसको हम कोर के पास में इसलिए रखते हैं क्योंकि हमें जो इंसुलेशन होता है उसका कम, लो वोल्टेज के लिए कम इंसुलेशन की जरूरत होता है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है if in a three phase induction motor two phases open accidentally the motor will. देखो एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर, मान लो हमारे पास एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर है, एक्सीडेंटली बाय मिस्टेक क्या होगा ना, थ्री फेज में से दो फेज ओपन हो जाएगा, टूट जाएगा। तो ये तो अगर टू फ़ेज़ टूट जाता है एक्सीडेंटली तो जो मोटर होता है वो डेंजरियसली हाई स्पीड में घूमेगा, या फिर वो मोटर बंद होगा, या फिर जैसे घूम रहा था वैसे ही घूमेगा, लोड के ऊपर कोई भी डिपेंड नहीं करेगा, या फिर नॉन ऑफ this. तो इसका आंसर होगा अगर एक थ्री फेज मोटर का किसी भी दो फेज ओपन हो रहा है तो डिस्कनेक्ट हो रहा है तो ऑटोमेटिक जो मोटर होता है वो ऑटोमेटिकली स्टॉप होगा। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, ये जो होता है हमारा एक थ्री फेज मोटर है, इसमें थ्री फेज देखो, ये रेड फेज, ये येलो फेज, ये blue phase, R Y B तीन फेज है। अगर ये ठीक से घूम रहा है, अगर बाई मिस्टेकली एक्सीडेंटली क्या होता है, ये वाला ब्लू फेज और येलो फेज देखो दो फेज टूट गया है, ओपन हो गया है, तो इस कंडीशन में एक ही फेज रहता है। और जो सिंगल फेज होता है वो मोटर को घुमा नहीं सकता, हम सभी जानते हैं सिंगल फेज का रोटेटिंग पावर नहीं होता है, इसलिए मोटर बंद होता है। तो देखो जो फैन होता है उसमें एक ही फेज होता है, फिर भी वो क्यों घूमता है, क्योंकि उसमें हम कैपेसिटर का यूज करते हैं जो सिंगल फेज को डबल फेज में स्प्लिट करता है। लेकिन इधर दो फेज डिस्कनेक्ट हो चुका है, एक ही फेज बाकी है, तो इसलिए ये मोटर स्टॉप हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the semiconductor have dash temperature coefficient of resistance. जो सेमीकंडक्टर होता है वो जीरो टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस होता है, या फिर negative temperature coefficient of resistance होता है, या फिर पॉजिटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस होता है, या फिर variable temperature coefficient of resistance होता है। तो इसका आंसर होगा जो सेमीकंडक्टर होता है वो negative temperature coefficient of resistance होता है। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। मीन्स जो सेमीकंडक्टर होते हैं अगर उसको हम हीट देंगे तो उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होगा, कम होगा, इसीलिए इसको नेगेटिव कहते हैं। लेकिन जो हमारा कंडक्टर होता है और हमारा कंडक्टर होता है अगर उसको हम हीट के देंगे तो उसका रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है, इसीलिए जो कंडक्टर होते हैं, ये वाला फिगर देखो, ये जो कंडक्टर होता है अगर इसको हम टेम्परेचर इंक्रीज, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो इसका देखो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, ये फिगर में देखो। और अगर हम सेमीकंडक्टर की बात करेंगे, इसको अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो इसका रेजिस्टेंस नीचे की तरफ आ रहा है, कम हो रहा है, इसीलिए इसको हम negative temperature coefficient of resistance कहते हैं। और जो इंसुलेटर होता है वो भी negative temperature coefficient of resistance होता है, क्योंकि उसको भी अगर हम हीट देंगे, हीट इंक्रीज करेंगे तो उसका भी रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होगा। तो इसीलिए जो हमारा सेमीकंडक्टर होता है वो नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट रेजिस्टेंस होता है। और पॉजिटिव कौन कौन होते हैं, पॉजिटिव होते हैं हमारा जो कंडक्टर होता है वो हमारा positive temperature coefficient of resistance होता है। Then देखो next question, the number of turn in the primary of a current transformer is usually. देखो जो करंट ट्रांसफार्मर होता है, हम सब जानते हैं जो ट्रांसफार्मर होता है उसके दो वाइंडिंग होता है। मान लो ये एक ट्रांसफार्मर है, ये उसका प्राइमरी वाइंडिंग है और ये इसका सेकेंडरी वाइंडिंग है। ऐसे ही जो करंट ट्रांसफार्मर होता है उसका भी दो वाइंडिंग होता है। तो क्वेश्चन में है जो करंट ट्रांसफार्मर जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं सिटी, उसका प्राइमरी वाइंडिंग में इनमें से कितना टर्न रहता है, एक से पाँच, एक से लेकर पाँच टर्न रहता है, या फिर दस से पचास टर्न तक रहता है, या फिर हंड्रेड से लेकर five hundred number of turn रहता है, या फिर वन थाउजेंड से लेकर five thousand number of turn रहता है। तो इसका आंसर होगा जो करंट ट्रांसफार्मर होता है उसका प्राइमरी वाइंडिंग में वन से लेकर फाइव नंबर ऑफ टर्न रहता है, एक से पाँच टर्न ही रहता है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका करेक्ट आंसर। क्योंकि देखो जो हमारा करंट ट्रांसफार्मर होता है इसका काम क्या होता है, हाई अमाउंट ऑफ करंट को मेजर करना। नॉर्मली फाइव एम्पियर तक करंट को मेजर करने के लिए हम एमीटर का यूज करते हैं, लेकिन अगर हमें ज़्यादा करंट का मेजर करना होता है, मान लो एक ट्रांसमिशन लाइन है थ्री फेज, ये देखो मान लो ये हमारा एक थ्री फेज ट्रांसमिशन लाइन है, इसमें बहुत ज़्यादा करंट फ्लो हो रहा होगा, तो इसमें हम करंट को मेजर करने के लिए हम इस सिटी या फिर करंट ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं। और ये जो करंट ट्रांसफार्मर होता है ये एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर जैसा होता है। स्टेप अप में क्या होता है, प्राइमरी वाइंडिंग में कम टर्न रहता है, सेकेंडरी वाइंडिंग में ज़्यादा टर्न रहता है। तो प्राइमरी वाइंडिंग में कम वोल्टेज रहता है, सेकेंडरी वाइंडिंग में ज़्यादा वोल्टेज रहता है, लेकिन प्राइमरी वाइंडिंग में जितना करंट रहता है उससे कम करंट सेकेंडरी वाइंडिंग में रहता है। ये जो प्रिंसिपल है ये काम करता है करंट ट्रांसफार्मर में। देखो मान लो ये हमारा एक थ्री फेज ट्रांसमिशन लाइन है, इसमें ये सिटी मीन्स करंट ट्रांसफार्मर का यूज किया गया है। जो ट्रांसमिशन लाइन है उसके, उसमें जो करंट ट्रांसफार्मर होता है उसका प्राइमरी वाइंडिंग को हम ट्रांसमिशन लाइन के साथ कनेक्ट करेंगे और जो सेकेंडरी वाइंडिंग होता है उसको हम एक एमीटर के साथ कनेक्शन करेंगे। तो देखो अगर इधर जितना करंट मेजर करेगा उसको बहुत कम करके एमीटर को, एमीटर के थ्रू पास होगा और ये जो एमीटर होता है उसको मेजर करेगा और उसको जो रेशियो होता है उसको मल्टीप्लाई करके हम कैलकुलेट करेंगे कि ये जो थ्री फेज वायर होता है उसमें कितना करंट फ्लो हो रहा है। तो इसके जो इसके जो प्राइमरी वाइंडिंग होता है उसमें एक से लेकर पाँच ही टर्न रहता है, ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि जो प्राइमरी वाइंडिंग होता है उसमें कम वोल्टेज की होता है। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, next question in a synchronous motor with field under excited power factor will be. देखो जब एक synchronous motor under excited condition में होता है तब उसका power factor leading power factor होता है या फिर लैगिंग होता है या फिर इनमें से कोई भी नहीं या फिर यूनिटी पावर फैक्टर होता है। तो इसका आंसर होगा जब एक synchronous motor under excited condition में होता है तब उसका पावर फैक्टर जो होता है वो लैगिंग पावर फैक्टर होता है। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो ये वाला फिगर अंडर एक्साइटेशन, देखो ये अंडर एक्साइटेशन जब बैक ईएमएफ कम रहेगा फेज वोल्टेज से उसको हम क्या कहते हैं, अंडर एक्साइटेशन कहते हैं, उसमें पावर फैक्टर लैगिंग रहता है। और जब बैक ईएमएफ का वैल्यू ज़्यादा रहेगा फेज वोल्टेज से उसको हम क्या कहेंगे, ओवर एक्साइटेशन कहेंगे, ओवर एक्साइटेशन कहेंगे, और उसमें पावर फैक्टर लीडिंग होता है। ये आपको याद रखना होगा। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है Which of the following connection of a transformer will give the highest secondary voltage. देखो हमारे पास star del star delta connection होता है या फिर डेल्टा स्टार कनेक्शन होता है या फिर स्टार स्टार या फिर डेल्टा डेल्टा कनेक्शन होता है। इनमें से कौन सा वाइंडिंग एक ट्रांसफार्मर के अंदर अगर करेंगे तो सेकेंडरी वोल्टेज हमें सबसे ज़्यादा मिलेगा। तो इसका आंसर होगा, अगर हम एक ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी वाइंडिंग होता है उसको स्टार कनेक्शन करेंगे और जो सेकेंडरी वाइंडिंग होता है डेल्टा कनेक्शन करेंगे, इस कंडीशन में हमें सॉरी सॉरी अगर हम प्राइमरी वाइंडिंग को डेल्टा कनेक्शन करेंगे और सेकेंडरी को स्टार कनेक्शन करेंगे, इस कंडीशन में हमें सबसे ज़्यादा सेकेंडरी वोल्टेज मिलता है। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, ये होता है प्राइमरी वाइंडिंग। प्राइमरी वाइंडिंग जो होता है वो डेल्टा कनेक्टेड हुआ है और जो सेकेंडरी वाइंडिंग है वो स्टार कनेक्टेड हुआ है। क्योंकि जो स्टार कनेक्शन होता है उसमें line <coughs> line voltage is equal to root three into <coughs> sorry phase voltage होता है और इसीलिए जो सेकेंडरी वोल्टेज अगर स्टार कनेक्टेड होगा तो इसमें हाईएस्ट सेकेंडरी वोल्टेज मिलता है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। और आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।